वेलकम है गाइस आपका asli akhada podcast के एक और नए एपिसोड में, और ये है हमारा fourth and final episode of that is epic series. अभी तक आपने तीन एपिसोड देखे हैं तो आपको पता है आज इस एपिसोड में आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो, क्योंकि ये है मूवमेंट WWE की हिस्ट्री में जिसे जाना जाता है हाईएस्ट ऑफ द सेंचुरी के नाम से, Seth Rollins का वो कैश इन जो हुआ था WrestleMania 31 में Roman Reigns and Brock Lesnar के मैच में। और आज इस एपिसोड के पूरे एंड तक जाते जाते ना सिर्फ आप नॉस्टैल्जिया में जाने वाले हो, बल्कि इसके पीछे भी कुछ ऐसे सीक्रेट जो कि शायद आप जानोगे, शायद नहीं डेफिनेटली जब आप जानोगे तो आप सोचोगे भाई किस किस तरीके से और चीज़ें जा सकती थी और कैसे ये WWE का जो इतना बड़ा मूवमेंट है वो बना। ऑब्वियसली हम दोनों अपने भी जो एक्सपीरियंस है उस टाइम के, जब हम इसको रियल टाइम में देख रहे थे तो उसको भी शेयर करेंगे। और आयुष ज़्यादा टाइम वेस्ट करते नहीं है, बट उससे पहले यार एक पोल आपको दिख रहा होगा और आप ये बताना, ये जेन्युइन क्वेश्चन है कि क्या Seth Rollins के करियर का ये सबसे बेस्ट मोमेंट आपको लगता है, ना सिर्फ अब तक बल्कि आने वाले टाइम में भी क्या कुछ इससे भी बड़ा Seth Rollins का भी कर सकते हैं, क्योंकि हाईएस्ट ऑफ द सेंचुरी इतने सारे मूवमेंट्स हुए हैं WWE में स्टील करने वाले या फिर अल्टीमेट अपॉर्चुनिस्ट जो एज का नाम था, लेकिन उसमें भी Seth Rollins ने टॉप किया है। तो आयुष सबसे पहले इस मूवमेंट के ऊपर ही आते हैं, और जैसे हम हर बार ही दैट्स एपिक के हर एक एपिसोड में थोड़ी बैक स्टोरी से लेके चलते हैं ताकि पुराना क्या चल रहा है उसके ऊपर भी ध्यान दें। तो ये वो टाइम था जब Seth Rollins एक मोमेंटम पर थे। मैं ये बोलूंगा कि WrestleMania पास आते आते थोड़ा सा लग रहा था कि शायद एक बस एक फिलर काइंड ऑफ मैच में उनको डाला, क्योंकि सेम नाइट पर वो रैंडी ऑर्टन के साथ भी कम्पीट करते हैं, जहां से वो लेजेंडरी रैंडी ऑर्टन का आरकेओ आया था जो कर्ब स्टॉम्प में उन्होंने काउंटर करके आरकेओ लगाया था। बट उससे पहले शील्ड के शील्ड के ब्रेकअप के बाद Seth Rollins एक ऐसा बंदा जो कि स्टैंड आउट कर रहा था। रोमन और डीन फिर भी सेम कलर के दिख रहे थे, लेकिन सेथ की एक अलग ही पर्सनालिटी बन गई थी।
बिल्कुल, और मुझे ऐसा लगता है कि वो टाइम था जब WWE ने अपने जो कहते हैं ना सारे एग्स Seth Rollins की बास्केट में रख दिए थे एक नए हील की तरह। आई थिंक WWE में बहुत टाइम के बाद ऐसा हो रहा था कि एक स्ट्रॉन्ग हील कोई बनाने जा रहे हैं, कोई नया स्टार बनाने जा रहे हैं। और रोमन का प्लान जबकि बहुत टाइम से क्लियर था, डीन के लिए कुछ क्लियर नहीं था, Seth Rollins का क्लियर था कि इस बंदे को हम पुश कर सकते हैं, उसमें वो विजन दिख रहा था आर्किटेक्ट बनाने का। और मुझे लगता है कि हम अभी बात करेंगे एपिसोड के एंड में कि भाई Seth Rollins खुद इस मोमेंट को अपने करियर में कहाँ पे रैंक करते हैं, क्या उनकी उस पर कहना था। लेकिन रोहित, उस टाइम पे किसी को लग नहीं रहा था कि Seth Rollins इतनी जल्दी पीक पे पहुंच सकते हैं या फिर इस लेवल तक उनको आगे WWE ले जाएगी कि सब कुछ उनको मिल जाएगा WrestleMania 31 में। स्पेशली जब वो टाइम था कि सेथ को धीरे धीरे बिल्ड करा जा रहा था अथॉरिटी के साथ, लेकिन दूसरी तरफ जो मेन फोकस था इस पूरे शो का वो थे Roman Reigns और Brock Lesnar. और पहली बार इनका मैच हो रहा था, वो भी WrestleMania के मेन इवेंट में। ये हमको याद कराना पड़ेगा लोगों को कि ये बाद के WrestleMania की तरह नहीं है, तब बहुत ज़्यादा हाइप थी इस मैच के अराउंड।
ये तब का मैच है जब एक करोड़ मैचेस Roman Reigns और Brock Lesnar के नहीं हुए थे। और जैसा आयुष ने मेंशन भी किया कि Roman Reigns को तो उस, अगर देखो अब आप इसको ऐसे सुनना है कि जैसे आप उस पुराने टाइम में ही जा चुके हो। ये वो टाइम है जब शील्ड का ब्रेकअप हुआ है, Seth Rollins भले ही स्टैंड आउट कर रहे हैं, लेकिन तब भी नज़रों में स्टोरी लाइन में देख के फील यही हो रहा है कि शायद सबसे इंपॉर्टेंट बंदा जो पूरे शील्ड के फैक्शन में समझा जाता है वो रोमन रेंस को है। और इसीलिए मैं जो बोल रहा हूँ कि भले ही उन्होंने ब्रेकअप वाली चीज़ में बहुत ज़्यादा जो हीट है वो उनको मिली, अथॉरिटी के साथ वो जो है आपस में मिलते हैं, तो फिर हमने Seth Rollins को भी काफ़ी देखा कि लोगों के आई बॉल्स हैं, लेकिन स्टिल WrestleMania 31 आते आते कहानी कुछ ऐसे ही लग रही थी कि Brock Lesnar वो बंदा जो कि अंडरटेकर की स्ट्रीक को तोड़ के आया है और ये उसके बाद की WrestleMania में ही मूवमेंट था। तो अब शायद बिल्ड किया गया है इन सारी चीज़ों को रोमन रेंस के लिए, बट पता नहीं इसको बताना किसको चाहिए, लेकिन चलो ठीक है, मैंने थोड़ा ज़्यादा बोल दिया। आयुष अगर इसको अच्छे से नैरेट करे, और क्योंकि इसकी जब कमेंट्री भी मैं जा जाके सुनता हूँ बार बार माइकल कोल की, मतलब लिटरली गूज बम्स देने वाला वो मोमेंट है, अपनी वो बचपन की मेमोरी, बचपन की, हाँ काफ़ी पुरानी बात हो गई भाई वैसे।
मुझे लग रहा है कि हमने WrestleMania 30 की दो बड़ी मोमेंट डिस्कस करी थी, अंडरटेकर की स्ट्रीक और ब्रायन डैनियलसन की, तो उसमें और इस एक साल बाद में कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं था कि हम किस वे में इस पेपर व्यू को एंजॉय कर रहे थे। काफ़ी हम इसको कैजुअल वे में देख रहे थे उस टाइम पे, ऐसा नहीं था कि बिल्कुल उसके अंदर घुस गए हैं। लेकिन ये बात मैं बोलना चाहूँगा इस मोमेंट से आने से पहले कि WrestleMania 31 ऑलरेडी WWE के लिए 30 की तरह ही बड़ी मोमेंट्स दे चुकी थी। पेपर व्यूज में स्टार्ट में Rollins वाला मैच हाई पे था, आई थिंक लैडर मैच बहुत बढ़िया था, इसमें स्टिंग ट्रिपल एच देखने को मिले, सीना रूसेव का मैच था। तो ब्रॉक और रोमन तक आते आते WWE को ऐसे हो गया था कि यार ये मैच लोगों को ना पता था कि क्या होने वाला है, कि रोमन जीतेगा, काम खत्म हो जाएगा। लेकिन जिस तरीके से ब्रॉक ने डोमिनेट किया रोमन को और रोमन ने अपना कमबैक किया, तब तो क्राउड को हंड्रेड परसेंट पता था कि हाँ भाई ये जो है ले गया रोमन, बस अब इंतजार करो कब जीतेगा। लेकिन जैसे ही वो म्यूजिक बजता है और Seth Rollins आते हैं भाई रेफरी के साथ भागता हुआ ये बंदा आ रहा है और हाथ में Money in the Bank का ब्रीफ के साथ जेबीएल चिक चिक के बोल रहे हैं दैट्स ब्रिलियंट, दैट्स ब्रिलियंट, कि इस टाइम पे इस पॉइंट पे जब ये दोनों बंदे कॉम्प्रोमाइज्ड है इन द रिंग, तब Seth Rollins ने डिसाइड करा है कि इसको Money in the Bank cash in करना है। और जैसे ही वो कैश इन हुआ for the first time in the history of WWE, ये अनाउंस करा जाता है, आई थिंक लिलियन गार्सिया थी तब अनाउंसर, और वो बोलती हैं कि now this will be a triple threat match. और जब लोगों ने वो सुना कि ये क्या हो गया, तो मैच चेंज कर दिया main event का, तब फटा रोहित बम।
देखो इसको और अच्छे से समझने के लिए हमने जब भी WWE में कैश इन वाले मूवमेंट्स देखे हैं, पहले बहुत बार ऐसा होता है कि टीज करते हैं, अटेम्प्ट करते हैं, लेकिन बस उस मूवमेंट की का वेट करते हैं कि वो अनाउंसर एक बार उस चीज़ को अनाउंस करे कि अब ये जो कैश इन है वो स-, वो किया जा रहा है यहाँ पे। तो वो एक अलग ही ऐसा लगता है कि अलग ही, मतलब ऐसा लगता है कोई माहौल, वेदर चेंज हो गया पूरा उस एटमॉस्फेयर में, कुछ तो डिफरेंट हो गया, ये हमेशा ही फील होगा। और ये इमेजिन करो कि जो लोग उस समय वहाँ WrestleMania में बैठे होंगे, पचहत्तर अस्सी हज़ार के आसपास लोग, अब अचानक से उनको दिख रहा है कि भाई ये WrestleMania का main event है भाई, ना सिर्फ WrestleMania बल्कि WrestleMania का main event है। और उसमें जहाँ पे पूरी एक साल तक स्टोरी लाइन लिखी जाती है उस एक अल्टीमेट क्लाइमैक्स के लिए, उस बिल्ड के लिए, वहाँ पे इतनी इतनी अलग चीज़ हो रही है। और Seth Rollins की, मतलब अगर मैं तो बोलूँगा भाई इसके बारे में पता नहीं ज़्यादा कुछ बात नहीं होती, Seth Rollins को वो, के वो जो सारे रिएक्शन है भाई वो गोल्ड हैं पूरे।
चाहे उनका ब्रीफ केस लेके वो भागते हुए छटपटाते हुए मछली की तरह आना हो।
और इसीलिए इसीलिए गोल्ड है वो सारे natural reaction I don't think Seth Rollins ने कभी कुछ सोचा होगा कि ऐसा रिएक्शन ऐसा क्राउड मेरे को अकेले को इंडिविजुअल मोमेंट रेसलिंग में डब्ल्यू डब्ल्यू के main event of WrestleMania में मिल भी सकती है। तो उनका खुद अंदर से पारा इतना हाई हो रहा होगा, क्योंकि एक सेकंड के लिए भी मैं मान नहीं सकता कि WrestleMania 31 तक लोग कन्विंस हो गए थे कि Seth Rollins अब वर्ल्ड चैंपियन बन सकता है। उनके पास बहुत टाइम से Money in the Bank briefcase ज़रूर था, लेकिन हर कोई यही सोच रहा था कि शायद या तो फेल हो सकता है कैश इसका, या फिर Seth Rollins जो है एक काफ़ी लंबे टाइम बाद अगर कभी चैंपियन बनेगा बिल्कुल एंड मोमेंट पे जाके, लेकिन इस मोमेंट को इतना बड़ा करके, जिसको कहते हैं एक्सपोनेंशियली बड़ा करके सेथ को डिलीवर करा जाएगा, तो भाई अगर कोई भी होता उस सिचुएशन में जो पाँच छः महीने पहले कुछ नहीं कर रहा था और अब वर्ल्ड चैंपियन है main event of WrestleMania में, सोचो भाई क्या ड्रीम रहती है उनकी। और WWE ने जिस तरीके से यहाँ पे सारे लोगों की दिल की धड़कनों को पूरा टेस्ट किया कि कैसे Seth Rollins आ रहा है, स्टॉम्प मारा Brock Lesnar को कि भाई खत्म ब्रॉक पर तब भी नहीं हुआ, तो उस टाइम पे लगा कि भाई ये तो क्या फेल है, कैश इन सेथ का हो गया काम आज। उसके बाद देखने को मिला कैसे Roman Reigns को पिन करा गया उस बंदे को जो कि सारे लोग सोच रहे थे कि भाई ये तो आज चैंपियन बनेगा, ये तो जीतेगा, ये हमें नहीं देखना है। तो जब तुम्हें वो भी मिल जाए जो तुम्हें नहीं देखना था और कुछ ऐसा भी मिल जाए जो तुम्हें पता ही नहीं था कभी हो भी सकता है, अनएक्सपेक्टेड भी मिला, तो भाई बेस्ट ऑफ बोथ वर्ल्ड्स यहाँ पे WWE ने फैंस के पर्सपेक्टिव से डिलीवर करा। और माइकल कोल माइकल कोल की वो line cover by Rollins, Rollins wins the title, Rollins wins the title, इतनी ज़्यादा आइकॉनिक है कि भाई कई दो साल तक I think लगातार मैंने उसको अपने इंट्रो में रखा हुआ था। तो मतलब <laughs> हर बार जब वीडियो बना रहा हूँ भाई तो सुनी ना Rollins wins the title, Rollins, भाई मतलब आज भी वो फ्रेश इन माइंड है मोमेंट, बोर नहीं होऊंगा कभी मैं उसको देख के।
WWE की कुछ ऐसी लाइंस हैं जैसे वेलकम टू WrestleMania ऐसे करके जो बहुत सारी चीज़ें हैं। फिर अब Roman Reigns का उसमें एक्नॉलेज मी भी डाल लो, या फिर जो नहीं, वैसे अगर स्पेसिफिक अगर कमेंट्री अनाउंसिंग की बात की जाए तो माइकल कोल का ये जो बोलना है Rollins विंस द टाइटल, ये बहुत ज़्यादा स्पेशल रहेगा और Seth Rollins के लिए भी ये बहुत बड़ा मूवमेंट है। और चलो ये तो ये मूवमेंट था अभी बीटीएस के ऊपर आने से पहले, अगर जैसे 2024 का रोहित इसके बारे में बात कर रहा है तो वो बड़े एक्साइटमेंट से या फिर खुशी से बात कर रहा है, लेकिन अगर मैं उस टाइम में जाऊं जब मैं इन सारी चीज़ों को देख रहा था, मैं बहुत ज़्यादा चिढ़ा हुआ था Seth Rollins से पहले से ही, वो शील्ड के ब्रेकअप से ही। हाँ भाई, मेरे लिए वो शील्ड का ब्रेकअप देखना वैसा ही था कि जैसे सही में किसी दोस्त ने, किसी भाई ने अपने भाई के साथ दगाबाजी कर दी। मेरे को Seth Rollins एक आंख नहीं बाते थे और मैं Brock Lesnar Roman Reigns दोनों को ही मैच में फेवर कर रहा था कि भाई हाँ भैया दोनों तगड़े बंदों का मैच है। लेकिन जिस मोमेंट में मैंने Seth Rollins को आके कैश इन करके जीत के देखा, भाई जो मेरा मतलब आई थिंक अगर मैं अपने मोमेंट्स पिक करूँ कि मुझे गुस्सा आया होगा किसी बंदे को देख के, तो वो तो एक रूसेव भी था उसी टाइम का जो इतने अपने डोमिनेट करता रहता था, और फिर मुझे Seth Rollins भी देखा, भाई मैं बता नहीं सकता। आई आई थिंक वो भी एक अलग ही मेमोरी है कि यार उस नज़रिए से उस टाइम पे Seth Rollins को वैसे देखना। अभी इसको कितना ही बता दें आई थिंक वो जस्टिफाइड हो नहीं पाएगा किसी भी तरह से।
और मैं इस मोमेंट में पूरा ऑपोजिट साइड में था स्पेक्ट्रम के, बिकॉज सीएम पंक के जाने के बाद ना मैं बहुत परेशान सा था कुछ टाइम के लिए कि यार मेरा फेवरेट कौन है, कौन है, कोई मतलब ऐसा बंदा नहीं है जिसको मैं पिक कर सकूं, कोई एक बिल्कुल मेरा फेवरेट हो। तो Seth Rollins के ऊपर नज़र रहती थी उस टाइम तक, ये नहीं बोलूँगा सेथ मेरे फेवरेट थे, कोई नहीं था उस पॉइंट पे, लेकिन रोमन रेंस नहीं थे। रोमन रेंस जिस तरीके से वो रन था, रॉयल रंबल की विक्ट्री थी, WrestleMania का मैच था, भाई कोई नहीं देखना चाहता था वो, इंक्लूडिंग मी। लेकिन वो डेफिनेटली अभी बीटीएस में बताएंगे कि रोमन खुद क्यों नहीं देखना चाहते थे वो, लेकिन Seth Rollins जब वो जीते और वो मोमेंट मैंने देखी, उस मोमेंट पे मुझे पता लग गया था ये मेरा फेवरेट होने वाला है। मतलब जैसे अंदर से जिसको कहते हैं ना फीलिंग सी आ गई थी कि भाई ये बंदा कुछ उखाड़ के रहेगा WWE में, इसी को बैक करेंगे, ये चैंपियन बन गया। बिकॉज हमेशा से Seth Rollins की तरफ से वो जो हील वाली फीलिंग आती थी वो क्लास देती थी, एक अच्छी मतलब एटीट्यूड उनका, जिस तरीके से लड़ना, बात करना, सेल्फिशनेस दिखाना अपने कैरेक्टर में, किसी से फ़र्क नहीं पड़ता, वो चीज़ मेरे को लगता है कि उसने ल्योर कर लिया उन्हें सेथ की तरफ। लेकिन रोहित, कमाल की चीज़ ये थी कि WWE ने एक तीर से एक नहीं, दो नहीं, तीन निशाने इस मोमेंट से निकाल लिए। पहला कि रोमन रेंस को बचाया, प्रोटेक्ट किया कि फैन बैकलैश मिल जाएगी, वो नहीं मिली। ब्रॉक लेसनर को पिन नहीं होने दिया यहाँ पे, उस पर हम आएंगे क्यों वो डिसाइड हुआ, और फाइनली Seth Rollins की मोमेंट। तो क्या है बोलेंगे, लक लकी थी WWE बहुत ज़्यादा, क्योंकि इतना तो नहीं सोचा होगा कि सब सोचा समझा ही था।
अभी जैसे रोमन रेंस वाला डिसीजन है, जैसा अभी हमने बोला भी इसको कि खुद रोमन रेंस ने बाद में रिवील किया था कि ये WWE का राइट था डिसीजन कि उस टाइम पे वो उनको ओवर ना करें, वो चैंपियन ना बने, क्योंकि उस टाइम पे ना वो प्रिपेयर थे और ना ही उस जिस तरीके का रिस्पॉन्स एक्सपेक्टेड था रोमन रेंस के लिए वैसा कुछ मिलने वाला था। ब्रॉक लेसनर के पास से अगर टाइटल जा रहा है और ब्रॉक लेसनर क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट भी उस समय उन्होंने साइन किया था, तो अभी की तरह ब्रॉक लेसनर को मत समझना भाई कि वो मैच कर रहे हैं ठीक है किसी और के साथ। वैसे तो ब्रॉक लेसनर ने कभी ऐसा किया भी नहीं कि किसी को ज़्यादा ओवर करें, लेकिन फिर भी अभी से कंपेयर मत करना भाई। उस समय ब्रॉक लेसनर को एक फ्यूचर क्या बोलते हैं उसे, मनी मशीन, वो दुधारू गाय जो होती है ना, उस तरीके से,
स्पेशली अंडरटेकर की स्ट्रीक तोड़ने के एक साल बाद।
क्योंकि हाँ वो अंडरटेकर की जो स्ट्रीक तोड़ी उसके बाद से डब्ल्यू डब्ल्यू के समझ में आ गया था भाई इस बंदे को हमने बहुत कुछ किया था, ये कम से कम हमें पाँच दस साल तो निकाल के देगा। तो ये भी एक बहुत बड़ा डिसीजन था। और Seth Rollins को मैंने उस समय बहुत ज़्यादा मेरे को पसंद नहीं आया था, बट हाँ वो स्पॉट मुझे फिर भी स्टिल कूल लगा था, वो रैम्प पे जो बेल्ट घुमा रहे हैं, क्योंकि उससे पहले इतना हमने ऐसा सुपरस्टार उस मतलब जिस
बस मैं तो बेल्ट हाथ से छूट जाती तो।
<laughs> आई थिंक उस समय इतनी एक्साइटमेंट होगी सेथ को कि पूरी जान से पकड़ा होगा उन्होंने, शरीर शरीर भी काफ़ी स्टिफ हो जाता है। तो ये तीनों डब्ल्यू डब्ल्यू ने एक ही तीर से निशाने लगा दिए, जैसे आयुष ने बोला कि ना Roman Reigns को बैकलैश मिला, ना Brock Lesnar को पिन होना पड़ा, और Seth Rollins को वो मूवमेंट भी मिल गया। Seth Rollins कह रहे हैं भाई ये तो मेरा ग्रेटेस्ट WrestleMania, मेरा ग्रेटेस्ट डब्ल्यू डब्ल्यू करियर का ही मूवमेंट है, WrestleMania तो छोड़ो।
और लोग सोच रहे होंगे कि ये WWE ने कैसे एकदम से प्लान बना लिया। तो भाई जो रिपोर्ट्स हैं हम उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे चलेंगे, खुद से हमने बातें नहीं बनाई कि Seth Rollins ने जैसा कि रोहित को बोला कि सिजारो से बात हुई थी कुछ टाइम पहले, सेथ के दिमाग में आइडिया था कि मेरे पास Money in the Bank है तो मैं रोमन और ब्रॉक के मैच में कैश इन करना चाहूँगा, लेकिन तब WWE ने कुछ इस बारे में सोचा तक नहीं था। ये सेथ ने सिर्फ सिजारो से वैसे ही बात की थी लाइक अ फ्रेंड, लेकिन WWE ने Seth Rollins को भी इस शो से कुछ घंटे पहले बताया कि हमने फाइनल डिसीजन बना लिया है कि तू आज कैश इन कर रहा है। तो सोचो भाई तुम बैठे हो वहाँ, तुम्हारा मैच ऑलरेडी है, तुम उस पर फोकस थे रैंडी ऑर्टन वाले मैच पे, और तुम्हें बताया जाता है कि आज तेरा डबल ड्यूटी है और ये ड्यूटी है दूसरी। तो Seth Rollins की नर्व्स कैसी रही होंगी रोहित बैक स्टेज, बिकॉज पहली बार तुम ये चीज़ करने जा रहे हो अपने करियर में सिंगल इंडिविजुअल मोमेंट, और उसको तुम कैसे टेक इन करते हो और परफॉर्म भी करना है फिर वहाँ जाकर।
देखो पॉडकास्ट की हमारी अच्छी बात यह है कि हमारे पास यहाँ पे कोई ज़्यादा खास टाइम लिमिट नहीं है, तो अच्छे से हम डिस्क्राइब कर सकते हैं मूवमेंट को। तो इसको कुछ ऐसे ही समझो कि आप रोड पे चल रहे हो और कोई बंदे, कोई बंदा या कोई बंदी, बंदी बोलना चाहिए तो शायद लोग ज़्यादा रिलेट करें, वो आपको चलते हुए कोई देख रहा है तो आपकी वॉक ही अपने आप अलग हो जाएगी, आप थोड़ा सा अपनी वॉक ही भूल जाओगे। अब ऐसा भी होता है। तो सोचो Seth Rollins को अभी कुछ घंटे पहले ही बताया कि भाई तुझे ये करना है, और वो एग्जैक्ट घंटे हम ये भी नहीं कह सकते कि वो रैंडी ऑर्टन वाले मैच से पहले थे या बाद में थे। तो जब उतनी बड़ी स्टेज पे जाने की बारी आती है, अभी Seth Rollins काफ़ी ग्रीन थे, जैसा हम रेसलिंग टर्म में बोलते हैं, कोई ऐसा बहुत मतलब Money in the Bank जीता था, लेकिन आज के कंपैरिजन में Seth Rollins काफ़ी नए नए बंदे थे, उस समय उनको काफ़ी कुछ करना था। तो वो बहुत मुश्किल चीज़ थी Seth Rollins के लिए जो कि उन्होंने पुल ऑफ करी, क्योंकि भाई ऐसा भी हो सकता है भागते भागते बंदा लड़खड़ाते हुए गिर जाए। मतलब ये मैं ज़्यादा स्ट्रेस इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि वो WrestleMania के main event वाला मूवमेंट है जिसमें Brock Lesnar, Roman Reigns जैसे बंदे इन्वॉल्व हैं और साठ सत्तर अस्सी हजार लोग तुम्हारे सामने बैठे हुए हैं। और यहाँ से
और तुम ऐसे ऐसे जा रहे हो, एक ऐसी मोमेंट में जा रहे हो जो वहाँ पे ऑलरेडी इजीली तुम्हें क्राउड अगर वो मोमेंट गलत हो जाए, जैसे तुमने सोची है वैसी ना जाए, तो तुम हमेशा के लिए ख़त्म हो और तुम्हें कबाब में हड्डी फॉरएवर हो फिर तुम।
<laughs> जिंदगी में कुछ भी कर लो, जैसे Roman Reigns को आज वो सफरिंग सकोटैश वाली बात सुनने को मिली जाती है जो उन्होंने
और जैसे चाहे टांगा लोहा कुछ भी कर लिया हमने करियर में, लेकिन केविन ओवेंस की जगह जो उन्होंने टामा टोंगा का सर बजाया लो ब्लो में, वो कैसे बोल सकता है? वो बंदा कभी वर्ल्ड चैंपियन बनेगा, मेरे को लो ब्लो आएगा पहले दिमाग में।
<laughs> तो Seth Rollins के लिए वो ऐसा मोमेंट था कि मेक इट और ब्रेक इट वाला, बट उन्होंने बहुत अच्छे से डिलीवर किया, वो उससे ज़्यादा परफेक्शन से वो हो नहीं सकता था। इवन इस मैच के वो जो सीक्वेंसेस थे कि Seth Rollins किसको जो है कर्ब स्टॉम्प मार रहे हैं, क्या कर रहे हैं, वो भी Seth Rollins का ही दिया हुआ आइडिया था WWE को, जो कि उन्होंने उन्होंने फिर बाद में उसको एग्जीक्यूट भी किया था। और हमको ये भी पता चलता है अलग अलग चीज़ों से जब हमने देखी कि सिर्फ कुछ ही लोग थे WWE में जिनको ये पता थी, जैसे Vince McMahon, Triple H, Seth Rollins, obviously Roman Reigns and Brock Lesnar. इन चुनिंदा लोगों के अलावा और जो WWE के हेड राइटर्स थे उस समय, उनके अलावा ये बात किसी को नहीं पता थी, ताकि इस चीज़ को सीक्रेट रखा जा सके। और ये सोचो कि हम यूजुअली बात करते हैं सुपरस्टार्स के रिटर्न को सीक्रेट रखने की, यहाँ पे ये कोई रिटर्न नहीं है, यहाँ पे ये एक ऐसा मोमेंट है जिसको WWE पूरा प्रोटेक्ट करके रख रही है उस टाइम पे भी कि ये बस बाहर ना आ जाए किसी तरीके से। मैं मतलब उस टाइम में डर्ट शीट्स या इन सारी चीज़ों में नहीं था भाई, मेरे पास कोई इंटरनेट की एक्सेस नहीं थी, पता नहीं मेरे को उस टाइम कैसा था, क्या लोग ऑलरेडी एंटिसिपेट कर रहे थे कि ये कैश इन हो रहा है या नहीं।
मैं बोलूँगा कि एक थोड़ा सा कॉन्ट्रोवर्सी कॉन्ट्रोवर्सी भी घुसानी ज़रूरी है यहाँ पर पॉडकास्ट के अंदर बिकॉज़ ये एक रियलिस्टिक टेक है आई थिंक जो मैं बोलने वाला हूँ कि WWE यूजुअली चीज़ें करती है, फिर बाद में बोलती है हमने फैंस के लिए कर दिया। फैंस ये देखना चाहते थे तो हमने ये कर दिया। लेकिन फिर बाद में जैसे भी WrestleMania 40 में भी बहुत सारी चीज़ें सुनने को मिली डॉक्यूमेंट्री भी आ रही है भाई कि पिवेट किया क्योंकि फैंस की सुननी थी। लेकिन इस मोमेंट में जो बिहाइंड द सीन्स है, ये क्लियरली हमें बताती है रिपोर्ट्स की WWE इस चीज़ से भी डर रही थी कि रोमन को नहीं जितवा सकते और इस चीज़ से भी डर रही थी कि ब्रॉक को क्लीन कैसे पिन कराएं। तो ये मोमेंट अब तो हिस्ट्री में चली गई है as the as one of the greatest moments of all time. लेकिन क्या ये WWE का डिसीजन रोहित Seth Rollins के लिए था भी, या फिर Roman Reigns और Brock Lesnar वाली प्रॉब्लम से भागने के लिए उन्होंने कुछ किया और वो कम्प्लीटली लक आउट हो गए कि वो हिस्ट्री में एक जगह पर अलग से स्पॉट लेके बैठा है आज?
आई थिंक ये भी इसको देखने का बहुत अच्छा तरीका है कि ये Seth Rollins के लिए कभी उनका मूवमेंट था ही नहीं, वो तो WWE को दूसरे अपने पर्पस सॉल्व करने थे, इस वजह से Seth Rollins को मूवमेंट मिल गया। बट फिर अगर इसको इस तरीके से भी देखें कि WWE ने इतने टाइम तक वो कैश इन किया नहीं था, तो शायद कहीं ना कहीं बैक ऑफ द माइंड में उनके प्लान होगा, क्योंकि जब WrestleMania की मैच की बात होती है तो उसको,
क्योंकि मुझे नहीं लगता कि उस नाइट अगर फिलाडेल्फिया में Roman Reigns को बू हो, नहीं होती और Roman Reigns को क्राउड यहाँ पे सपोर्ट कर रहा होता तो Roman Reigns वो मैच ना जीते ऐसा मान नहीं सकते, स्पेशली उस केस में जहाँ विंस मैकमैहन कम्प्लीटली उनके दिमाग में Roman Reigns was the guy.
अगर आए इसको इस टाइमलाइन के साथ देखेंगे भाई फिलाडेल्फिया में रॉयल रंबल जीतने के बाद Roman Reigns को बेकार रिएक्शन मिला, लेकिन विंस चाहते हैं Roman Reigns को एक्चुअल में एक स्टार बनाना, तो आई थिंक अगर Roman Reigns के ऊपर फैंस टर्न ना होते या उनको ऐसा हील हील मतलब हीट हीटेड रिएक्शन नहीं मिलता फेस होने के बावजूद भी, तो शायद ये Seth Rollins वाला जो पास आया वो नहीं फेंका जाता। तो ब्लेसिंग इन डिस्गाइज रहा वैसे फिर Seth Rollins के लिए।
और कुछ भी कुछ भी बोल लो भाई, मुझे पता है बहुत सारे लोग सोचोगे नहीं भाई रोमन को ही जीतना चाहिए था, रोमन को ही जीतना चाहिए था वो मैच, लेकिन Roman Reigns ने खुद आके बात बोली कि उस टाइम पे जो WWE का डिसीजन था वो ठीक था, बिकॉज उस डिसीजन की वजह से उसने अलाउ करा Roman Reigns को ये बैठ के सोचने के लिए कि वो मे बी क्या गलतियाँ कर रहे हैं, क्या उनको सही करना है और अपने कैरेक्टर को वहाँ से वो ग्रो कैसे करते हैं। और अब तो उसके अलावा पूरी डॉक्यूमेंट्री रोमन की आई थी ए एन ई पे, वहाँ पे उन्होंने क्लियरली बताया कि कैसे हील बनना उनके करियर को बचा लिया उसने एक पॉइंट पे।
इस, ये Seth Rollins वाले सिचुएशन में अगर हम इस चीज़ को देखें कि क्या विंस मैकमैहन के लिए Roman Reigns गए थे तो ट्रिपल एच वो बंदा है जो कि हमेशा से ही Seth Rollins को बैक कर रहा था। उन्होंने उनको मेजर स्टार की तरह देख लिया था और ये वो टाइम था जब ट्रिपल एच की बैक स्टेज चीज़ों में इन्वॉल्वमेंट थी और होना शुरू हो चुकी थी। आई थिंक 2008, 9, 10 के बाद से कुछ ज़्यादा ही ट्रिपल एच का जो बैक स्टेज है वो इन्वॉल्वमेंट हो गया था। तो उन्होंने देखा था Seth Rollins को एक स्टार की तरह। तो एक बहुत बड़ा जो आ, कह सकते हैं विंस मैकमैहन को इस डिसीजन पे लेके आने के लिए ट्रिपल एच का भी रोल रहा और बढ़िया ही स्टॉक में इन्वेस्ट किया उन्होंने, क्योंकि आज हम Seth Rollins को देख रहे हैं भाई तो एक ऐसा कंसिस्टेंट बंदा है जो कि जब भी टेलीविजन में होगा, किसी स्टोरी लाइन में होगा, हाँ कुछ एक स्टोरी अगर हटा दें बैकी लिंच या फिर वो ब्रे वायट जैसी, तो उसके अलावा कभी भी ऐसा नहीं कि Seth Rollins कभी भी बेकार लग रहा है आपको, वो कंसिस्टेंटली वैसा ही परफॉर्म करेंगे पूरे साल।
और इसीलिए ये मोमेंट बाकी हमने That's Epic सीरीज़ में काफ़ी मोमेंट्स जो डिस्कस करी और मे बी हमारे हिसाब से टॉप फोर मोमेंट्स हैं WWE की ऑफ ऑल टाइम हमारे जितने लाइफ टाइम में हमने देखी है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ये मोमेंट तब भी रोहित सबसे ज़्यादा स्पेशल इसलिए है बिकॉज ये थोड़ी अनप्लान्ड अनवे में अपने आप नेचुरली क्रिएट हुई। आई थिंक ब्रायन वाली चीज़ भी काफ़ी हद तक नेचुरल थी, लेकिन एक पॉइंट पे WWE को WrestleMania 30 में जाते हुए पता था कि यही करना है, कि इसी तरीके से अब इसका हम फ़ायदा उठाएंगे। बहुत सिमिलर टू कोडी रोड्स वाली चीज़ जो WrestleMania 40 में हुई। सिमिलरली अंडरटेकर की स्ट्रीक टूटना भी पहले से पता था कि वही करना है, अब ये हमारा डिसीजन फाइनल हो गया। तो वही ब्रॉक का रिटर्न भी सेम चीज़ थी, लेकिन इसमें कुछ पता नहीं था कि क्या होगा, इसका रिजल्ट बेकार भी हो सकता था। और अगर उस पॉइंट में मैं सोच रहा हूँ कि सेथ को मूवमेंट नहीं दी जाती तो भाई आज Seth Rollins का भी मैं बोलता नहीं आके मेरा फेवरेट, और Seth Rollins को हम कभी ऐसे देखते नहीं।
मे बी हो सकता था Seth Rollins के लिए आगे कुछ ऐसा मूवमेंट क्रिएट होता, लेकिन अगर ये WrestleMania 31 का उनको हाईएस्ट ऑफ द सेंचुरी वाला मूवमेंट ना मिला तो, तो डेफिनेटली आज जिस तरीके से हम Seth Rollins को जानते हैं उसमें कुछ तो अलग होता। और डेफिनेटली बाकी जो हमने तीनों एपिसोड कवर किए वो कहीं ना कहीं उनकी एक टाइमलाइन चल रही थी, ऐसे करके वैसे प्लान होंगे, लेकिन ये एक ऐसा मोमेंट है जो शायद सिर्फ 5-6 घंटे के अंदर ही बनाया गया और उसके बाद फिर जब वो एग्जीक्यूट हुआ तो वो एक परफेक्शन की तरह हुआ और वो आर्किटेक्ट वाले गिमिक के ऊपर भी बिल्कुल परफेक्टली प्ले करके दिखाया Seth Rollins ने उस टाइम पे। और आई थिंक इस एपिसोड के लिए हमारे पास इतनी सारी इंटरेस्टिंग चीज़ें रही हैं आपको बताने के लिए इस पूरी सीरीज़ में। पता नहीं आगे हम इस सीरीज़ को कभी कंटिन्यू करेंगे या फिर नहीं, लेकिन आप ज़रूर बताना इस चीज़ को कि Seth Rollins के लिए आपको क्या लगता है कि उनकी अब तक की सबसे बेस्ट मोमेंट है। बाकी स्पॉटिफाई पर आपके ऐसे जो कंटिन्यू सपोर्ट आ रहा है उसके लिए बहुत बहुत थैंक यू। आप फॉलो रेट सब कुछ कर सकते हो, ऐसे इंटरेस्टिंग एपिसोड्स और आपके लिए लेके आते रहेंगे हम लोग और आगे कुछ और भी बड़े प्लान्स हैं। हम मिलेंगे आपसे asli akhada podcast के नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए good bye and take care.